फिर से चुनावी सरगर्मी तेज हो गई है अगामी 31 मार्च को विधान परिशत की पांस सीटों पर चुना होने वाले हैं जिसके लिए महागटवधन के सासाथ बीजेपी ने भी अपने उमिद्वार का एलान कर दिया है बिधान सभा की पांस सीटों पर महागटवधन के सासाथ बीजेपी ने भी अपने उमिद्वार की घोसना कर दी है महागटवधन ने साजहा प्रेस कॉनफरेंस करकर अपने पांच उमिद्वारों की घोसना की है जिसमें तीन जदियू के उमिद्वार होंगे, एक आरजेडी के उमिद्वार होंगे और तीसर पाचमा जो उमिद्वार होगा वो CPI का होगा यह तो पांच सीटो वाले विधान सभा चुनाओ के लिए महागटवधन और BJP के उमिद्वार आमने सामने हैं लेकिन भी आईपी पर मुकेश सहनी ने भी अपने उमीदवार उतार कर मुकाबला को और भी रोचक बना दिया है क्यामणामेन रिशी के साथ सौरकमार पट्टना न्यूज 24 नमस्कार मैं हूं मानक गुपता अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हाँ हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना न भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस न करें तो जुड़े रहे हमारे साथ और देखते रहे है यूज 24